नमस्कार दोस्तो अभी अभी की सबसे बड़ी और बहुत भुरी ख़बार पूरी दुनिया में भेंग कर महापरले जी हाँ दोस्तों अभी अभी पाकिस्तान से बहुती बड़ी हवार पाकिस्तान के अंदर बिजली और पानी के बाद में अब एक नया संकट गहरा गया है पाकिस्तान में इंटरनेट सर्वीस काफी डाउन हो गई है पिछले कुछ समय से पाकिस्तान में इंटरनेट यूज करने वालों को काफी जादा दिकतों का सामना करना पड़ रहा है इसकी वज़े केबल में आई खराबी बताई जा रही है लेकिन एक रिपोर्ट में दावा किया गया कि इस समस्चा से लोगों फिलाल निजात भी नहीं मिलने वाली है यनकी पाकिस्तान में इंटरनेट संकट भी दुस्तों गहराता जा रहा है एक रिपोर्ट में बता गया कि वहाँ पर काफी जादा मात्रा में बारिस हुई है इस वज़े से कई इलाकों में भयानक बार आई इस कारण से लोग का जंजीवन बुरी तरीके से दुस्तो अस्त व्यस्त हुआ है इसका असर ऑप्टिकल फाइवर पर भी दुस्तो पड़ा है जिस वज़े से पाकिस्तान के के जगों पर इंटरनेट सर्विस बंद हो गई है पाकिस्तान के अंदर इंटरनेट बिजली बंद हो गया है सेकडो गाउं के अंदर बिजली नहीं आ रही है लोग दुस्तों परेशान हो गए हैं क्योंकि दुस्तों यहाँ पर भारी से अतियंत भीशन भारी भारिस हुई है इसका असर आने वाले समय में और ज़्यादा बढ़ सकता है वहीं एक रिपोर्ट में बताया कि पाकिस्तान टेली कम्यूनिकेशन कंपनी लिमिटेड और पाकिस्तान टेली कॉम ऑथरेटी को केबल कट की घटना के बाद एक रिपोर्ट सब्मिट करने के लिए सरकार की और से कहा गया है रिपोर्ट में बता गया कि इंटरनेट आउटेज का प्रमुक कारण बाढ रहा है पानी को हटाने के लिए हैवी मसीन का प्रियोग के जा रहा है जिससे फाइबर आप्टिक स्केवल डेमेज ना हूँ पाकिस्तान के आईटी और टेली कॉम मंत्री ने इसको लेकर टेकनिकल रिपोर्ट मांगी है उन्होंने निकट भविसे में ऐसी घटना जादा होने की बात भी गई है रिपोर्ट में ये भी बताय गया कि पाकिस्तान टेली कॉमिनिकेशन कंपनी लिमिटेड ने एक इमर्जेंसी घुषना करनी की बात कही है ताकि एसी घटना होने पर रिपेर का काम पूरा हो सके मंतरी ने का कि पाकिस्तान टेली कॉम ऑफरटी सर्वीस की इकॉएलिट्री को लगातार मुनिक्तरी कर रहा है तो बहुती बड़ी खबर इस वक्ते आई है दोश्तो आप सभी से विद्दे की समय अलट रहे हैं बाहरी बारिस के चलते बाहर ना रिख ले ये तस्वीरे आप देख सकते हैं दूस्तों यहां पर नदियों ने रोधर रूप दिखा दिया है सारे के सारे रिकोर्ड फैल हो गए हैं तीन प्रांत बुरी तरेके से प्रभावित हु कर दिया हैं ।